अलो आपरेवन, वेलकम टू आणलाइन फिसक्स कोचिंग सबसे फर्स्ट रिक्वेस्ट मैं गरता हो कि जब भी आप वीडियो देखो ठीके पूरा वीडियो देखो आपको टॉपिक 110 परसंट क्लियर होगा लेकिन पूरा वीडियो देखो आप ठीके और अगर आपको नए वीडियो के लिए नोटिफिकेशन चाहिए तो उनके लिए आपको चैनल को सबस्क्राइब करना पड़ता है और बेल आइकन प्रेस करना पड़ेगा तो पहले वो भी गर दो तो आपको जब 2.3 में अपलोड गरो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और सिक्वेंस में लेक्चर देखो अभी 2.1 देखोगे बाद में 2.2 देखो डायरेक्ट आप 2.2 देखने बेठोगे तो समझ में नहीं आएगा तो एक सिक्वेंस में आप लेक्चर देखो ठीक है तो लेक्चर नमबर 2.2 SI सिस्टम प्लेन एंगल शालीड एंगल जिसके अंदर हम बात करेंगे वन रेडियन एंड वन स्टे रेडियन ये दोनों आपकी ना सप्लेमेंटरी क्वांटिटी है प्लेन एंगल एंड शालीड एंगल फिर होगे आपकी गाइडलाइन फूर दिव राइटिंग SI unit in the symbols and power of 10s मतलब giga, mega, kilo, milli ठीक है तो वो सब हमें वहाँ पे explain करना है तो जब भी वीडियो देखो आप पूरा वीडियो देखो और जहां पे भी आपको doubt हो अब देखो मैं particular ना हर एक को एक facility देता हो कि अगर मानो कि आपको doubt है जो मेरा unknown student है तो मुझे क्या करेंगे WhatsApp पे वीडियो गुल गर सकते है तो मानो कि उसको ना यहाँ पे plan angle के अंदर doubt मिल गया तो आप बोलो कि sir plan angle lecture no 2.2 तो मैं आपको वीडियो lecture के अंदर five minute के अंदर यह live explain कर दूँगा ठीक है लेकिन उनके लिए पहले पूरा वीडियो तो आपको देखना पड़ेगा समझना पड़ेगा ठीक है ओके चलो start करते from SI system SI system मतलब की standard international system ठीक है SI system की जिसके अंदर हरे quantity का जो unit है वो specify कर दिया internationally ठीक है तो आपकी जो French system थी MKS system उनको modify करके क्या बना SI system यह आपकी जो SI system में उनके अंदर साथ आपकी seven आपकी fundamental based quantity है और उनके अंदर दो आपकी supplementary quantity है तो उनको भी हमें discuss करना है आपको fundamental based quantity clear है फिर भी उनके symbol और उनके units में आपको represent कर दूँगा यहाँ पर और जो supplementary quantity है वो थोड़ हम detail में लेके जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर जस्ट इसा system का थोड़ा introduction दिया कि कब उनको implement किया तो 1960 के अंदर जब general conference of weight and measures मतलब की weight and measures की जो meeting होती है उनके अंदर इनको introduced किया ठीक है और उनको adapt भी किया clear? चलो तो यहाँ पर आपको दिया है कि आपकी MK system, French system, MK system को modify करके बने हैं तो इनके अंदर जो आपकी base quantities है ना उनके बारे में बात करते हैं उनके base units के बारे में दिखाता हूं मैं आपको यह आपकी fundamental base quantities है length length का unit होगा meter और उनका symbol होगा M, mass unit होगा kg symbol होगा small kg time second S ठीक है? temperature Kelvin, electric current, ampere capital A और A, K देखो मैं यहाँ पर बता दू कि symbol first letter में क्यों है? क्योंकि यह दोनों scientist के नाम से और आगे जाके ना एक rules हम study करने वाले ठीक है? तो जब भी scientist के नाम से कोई unit होगा तो उनका जब भी खाली first letter आप represent करो, तो वो क्या होगा? capital में होगा luminous intensity, candela quantity of या तो amount of matter या तो quantity of matter, mole ठीक है? तो यह आपकी कौन सी quantity है? base quantity है और supplementary quantity के लिए देखो यहाँ पे तो आपकी दो supplementary quantity और उनके units तो first है आपकी plane angle ठीक है? उनका unit क्या होगा? radian और यह इनकी symbol है solid angle, stay radian उनकी unit है और यह इनका symbol है ऐसार से लिखते हैं आप clear तो यह दोनों आपकी कौन है? supplementary quantity base quantity plus 2 supplementary quantity clear तो इतना आपके SS system के अंदर introduced हुआ तो अभी हमें दोनों plane angle and solid angle के बारे में detail में study करना है कैसे study करना है? detail study करना है ठीक है? चलो plane angle the ratio of length of arc to the radius of a circle arc मतलब radius of arc is called plane angle तो मानो कि यह आपकी arc है यहाँ पे arc AB बोलो आप arc AB और उनकी radius किसके बराबर है? आर के बराबर तो arc के length किसके बराबर होगी? AB के बराबर DL के बराबर तो उनका जो plane angle होगा वो क्या होगा? arc divided by radius तो यहाँ पे मैं बोल सकता हो क्या ऐसे होगा? AB divided by AB divided by R और एक किसके बराबर है? D theta के बराबर तो उनको आगे मैंने explain किया है देखो तो अगर मैं arc length किसके बराबर consider डर करूँ DL के बराबर ठीक है? substance angle D theta यहाँ पे D theta आपकी small angle है तो D theta किसके बराबर होगा? DL divided by R तो DL कौन होगी? arc length divided by radius ठीक है? और इनका unit क्या होगा? आपने आगे बोला था कि plane angle की unit क्या होगी? radian होगी? तो यह देखो DL divided by R radian है की नहीं? ठीक है? तो pi radian याद रखो आपकी pi radian किसके बराबर होगी? 180 degree के बराबर किसके बराबर होगी? 180 degree के बराबर मतलब की 1 radian किसके बराबर होगा? pi निचे जाएगा 180 divided by pi pi की value आपको पता है? 3.14 तो यह कितना मिलेगा? 57.7 degree मतलब की 1 radian is equal to 57.7 degree देखो solid angle के और small unit है ठीक है? minutes and second एक degree के अंदर कितने minutes होती है? 60 minutes और एक minute के अंदर कितने second होगी? 60 second इनको देखो मैं explain करता हूँ मानो की यहाँ पे आपकी यह जो angle है वो कितनी है? 1 degree तो अगर यह 1 degree angle को मैं 60 equal parts में divide करूँ देखो यह 1 degree को क्या करूँ? 60 equal parts में divide करूँ तो यह जो हर एक part बनेगा ना यह हर एक part बनेगा वो किसके बराबर बनेगा? 1 minutes के बराबर समझ मैं आ की नहीं? clear? तो 60 minutes is equal to 1 degree 60 minutes is equal to 1 degree और सिम यहाँ पर वैसे ही second के लिए आपकी consider करूँ 1 minutes के बराबर मतलब देखो खाली इतना इनको और 60 part में divide करो यह आपकी 1 minute है ना इनको और 60 part में आप divide करो तो उनका हर एक part क्या बनेगा? आपका second बनेगा तो मानो कि यह आपकी कोन है? 1 minute ठीक है? तो उनको 60 part में divide करो तो अगर मैं इनको 60 part में divide करो तो यह जो एक part आपको मिलता है वो किसके बराबर मिलेगा आपको? 1 second के बराबर यह आपकी क्या होगी? 1 second तो 60 second किसके बराबर होगा? 1 minutes के बराबर clear समझ में आ की नहीं? देखो 1 degree को मैंने 60 part में divide करो तो मुझे हर एक part क्या मिलेगा? 1 minutes और इसको अगर मैं 60 और part में divide करो ठीक है? तो मुझे हर एक part क्या मिलेगा? आपको second मिलेगा clear इतना? चलो फिर next चलो अगर किसी को doubt है कि पाई रेडियन 180 डिगरी कहां से है तो वो भी देख लो तो देखलो कि यह जो arc length होती है यह arc length आपकी होगी dl के बराबर लेकिन अगर मैं पूरा ऐसे circle consider करो तो arc length किसके बराबर बनेगी? circumference के बराबर और circumference किसके बराबर बनेगी? 2 pi r के बराबर और यह जो आपका angle होगा वो पूरा circle का angle कितना बनेगा? 360 degree, ठीक है, तो 2 pi r divided by r, ओ, कितना होगा, 360 degree r r cancel, 2 pi is equal to 360 degree, तो 2 divide करो, तो 180 degree क्या होगा, pi के बराबर, clear, तो वो तो उस sample है, आपने पहले भी study किया है, फिर देखो, यहाँ पे unit की definition है, 1 radian, तो 1 radian मतलब क्या, कि यह जो d theta is equal to dl by r, या तो आप बोलो, theta is equal to arc divided by radius है, वो आपको किसके बराबर बने, 1 के बराबर मिले, ठीक है, तो यह 1 के बराबर कब possible है, जब arc length और radius दोनों same हो, तो cancel out हो जाएगी, और angle आपको क्या मिलेगा, unit के बराबर, तो देखो, when radian is defined as the angle, subtained by an arc, arc whose length is equal to radius, कि arc की length किसके बराबर है, radius के बराबर, और उन से जो angle बने, वो क्या होगी, 1 radian क्यों होगी, मैंने आपको बोला, कि arc length हो, और आपकी radius सेम होगी, दोनों cancel, तो यह क्या बन जेगा, theta आपका किसके बराबर बनेगा, 1 radian के बराबर, clear समझ में आ की नहीं, चलो, फिर next है, अपना solid angle, देखो, मैं आपको पहले भी बोले हैं, मैंने, आप video पहले से लेके, last तक पूरा देखो, ठीक है, और जहां पे भी ना समझ में आए आपको, ठीक है, आप comment कर दो, ठीक है, चलो, next, solid angle, देखो, अगर आपको बोले कि, भाई, या, plain angle और solid angle के अंदर difference क्या है, तो मैं आपको बता दू ना, कि यह जो solid angle है, वो three dimensional angle है, और plain angle ना, two dimensional होती है, ठीक तो देखो, solid angle की definition, देखो, एक दम मैंने यह मस्त आपके लिए बना है, अभी मैं आपको explain करता हूँ इन से, ठीक है, the ratio of intercepted area, intercepted area of the spherical surface, अगर एक मैं spherical surface consider करूँ ठीक है, तो उनका surface described about apex मतलब उनकी center as the center to the square of a radius is called solid angle, तो मानों की एक पूरा एक ना, spherical surface है, और उसका ना, इत area मैं consider करूँ, तो देखो, वो center के आगे, यहाँ पे कोई angle बना रही की नहीं, लेक आपकी parachute होती है, उनकी चारो corner से में string लगा के ना, उनको center में कहीं पे fixed करूँ, तो center पे जो angle बनता है, वो कौन सा होता है, आपका solid angle, तो simple मैं बोलू, कि आपकी जो solid angle है, वो कोन है, surface area divided by radius square, ठीक है, कि आपकी spherical surface की जो भी surface होगी, उनका area divided by radius square, तो वो आपका क्या बनेगा, solid angle बनेगा, समझ मैं आके नहीं, clear, चलो मैं आपको यहाँ पे explain करके दिखाता हूँ, तो मानो कि एक spherical surface है, और spherical surface का न, अब थोड़ा सा portion ले लो, मानो कि आपकी थोड़ी से एक portion है, ठी तो यह देखो, यह इनकी 4 string यहाँ पे न, उनको देखो, मैं थोड़ा आपको गुमातता हूँ, ठीक है, तो देखो, यहाँ पे रहेगा, तो यह पूरी एक surface, spherical surface का इक इतना portion आप consider कर लो, देखो, यह इनकी 4 string है, उनको मैं radius बनाता हूँ, देखो, कैसे, और solid angle आपकी कहा पे बनेगी, मैं आपको simple बोलो, आपके ice cream की जो कौन होती है, और आपके आथ में जो portion रहता है, वहाँ पे आपकी कौन से बनती है, solid angle, देखो, यह वाला, यह एक करके दिखाओ, यह करके दिखाओ, यह देखो, यह आपकी surface area, और यह देखो, यहाँ पे जो angle बनेगा, solid angle, देख लो आप, ठीक है, यह आपकी surface area बनेगी, कोई spherical surface का portion होगा, और यह मेरी उंगली के आगे, मेरे थम के आगे, यह जो angle बनेगी न, वो आप देखो, उपर से, तो वो क्या बनेगी, आपकी solid angle बनेगी, clear, अभी आपकी जो notes के अंदर figure है, उनके साथ मैच करो, तो य यह आपका क्या बनेगा, यह आपके देखो, उंगली के आगे, यह क्या बनेगा, आपका solid angle, clear, ऐसे यह आपकी surface होगी, और यह इनकी क्या बनेगी, spherical surface की इलो, एक टूट भी गया, यह क्या बनेगी, spherical surface की radius बनेगी, समझ मैं आ की नहीं, चलो, तो देखो अभी वहाप पे, तो देखो, यह आपकी surface थी, card आपकी surface थी, वहाप पे, और string आपकी radius थी, ठीक ही नहीं, तो यह क्या बनेगा, वहाप पे solid angle, चलो, तो अगर मैं small surface area consider करूँ, DA के बराबर, और radius किसके बराबर है, यहाप पे R के बराबर, तो DA by R square क्या बनेगा, आपका solid angle, DA, ठीक है, यह तो D omega बूलते हो उसको, चलो, फिर देखो, हर एक unit के definition देनी है, तो यहाप पे one star radian की भी definition देनी है, जैसे one radian दिया था, तो देखो, यहाप पे one star radian कब possible है, ठीक है, तो DA by R square है न, D omega, ठीक है, तो D omega बूल, तो जब इस surface area किसके बराबर बने, square of the radius के बराबर, surface area किसके बराबर बने, square of the radius के बराबर, तो यह क्या बनेगा, आपका one star radian बनेगा, clear, समझ मैं आ की नहीं, तो क्या बनेगा one star radian, देखो, यहाप पे उतना ही change होगा, one star radian is the angle, solid angle, subtained at the center of sphere, by the surface of sphere, which is equal in an area to the square of the radius of the sphere, कि एक ऐसी surface, जिनका area किसके बराबर है, r2 के बराबर, एक ऐसी surface जिनका area किसके बराबर है, r2 के बराबर, तो r square by r2 क्या बनेगा भाईया, one steridian समझ में आकी नहीं आपको surface area किसके बराबर square of radius के बराबर तो जो center पे apex पे आपका angle बने वो किसके बराबर होगा one steridian के बराबर ओके चलो फिन next topic है आपका guidelines for writing is a unit in symbol कि आप हरे quantity का unit ले लो force ले लो किसी का भी unit लो उनको लिखना गैस है ठीक है और याद रखो physics के अंदर जब भी आप numerical calculate करोगे ना तो जो भी आपने quantity calculate किये ना उसको unit के साथ represent करना होता है तो units कैसे लिखोगे तो उनकी एक step by step आपकी methods है ठीक है मतलब उनके rules से वही rules follow करके आपको units को represent करना होता है तो first देखो small letters are used for symbol of units आपने देखा ना आगे meter था आपका kg था तो वहाँ पे small letters आपने use किये थे कि नहीं कि आपके meter थी kg थी second थी ठीक है तो इनके symbol के लिए आप क्या use करते हो small letter symbols are not followed by full stop देखो आपने ऐसे नहीं लिखा meter dot लिखा था यह गलत है ठीक है आपने kg dot लिखा था full stop किया था नहीं यह गलत है आपका second dot लिखा था नहीं तो मतलब कि आपकी जो symbol होगी उनके पीछे कभी full stop नहीं लगेगा यह याद रखो फिर next the initial letter of symbol is capital only when the unit is named after the scientist कि आपकी जो unit है ना उनका symbol capital हो सकता है कब जब वो unit scientist के नाम से हो like force का unit होता है force का unit क्या होगा Newton तो आप ऐसे लिख सकते हो दिखो खाली first letter और वो भी कौन capital पूरा नाम नहीं लिख सकते है आप ठीक है पूरा नाम के लिए आपको second letter में लिखना पड़ेगा small letter में जैसे कि मैं बोलू joule तो work done का unit joule है तो वो भी scientist के नाम से तो दिखो आप ऐसे j capital लिख सकते हो आगे आपने देखा था ना ampere current का unit कौन है ampere electric current तो उसको भी capital में लिखा था कि नहीं आपने ठीक है क्योंकि वो scientist के नाम से फिर एक और था याद करो तो Kelvin वो भी scientist के नाम से था तो आपने ऐसे लिखा था कि नहीं कि clear तो जब भी scientist के नाम से को unit होगा तो उनका first symbol क्या बन सकते है उनका first letter capital और second एक और है देखो यहाँ पर अगर आपको full लिखना है कि Newton की जगा पर Newton लिखना है तो आइसे लिखोगे आप Newton फूल ऐसे लिखोगे समझ में जूल लिखना है ठीक है तेन जूल एनरजी है तो जूल आप ऐसे लिखोगे पूरा ठीक है एंपियर पूरा लिखोगे Kelvin पूरा लिखोगे ठीक है समझ में आप फूल नेम उफ यूनिट ऑल्वेज बिगिंस विथ समोल लेटर इवन इफ नेमट भाइ साइंटेस्ट अब किलो ग्राम लिखो तो किलो ग्राम भी आप ऐसे लिखोगे ठीक है सेकें में पूरा ग्लियर सिंबल ले नहीं है अगर आप पूरा लिखो सिंबल की जगब पे तो ठीक है इनका सिंबल एन था इनका जे था और इनका क्या था किजी था अ PLAY मर्ले साइंटिस्ट के नाम से लेकिन पूरा लिखो तो सेकेंड लेटर में लिखनें स्मोल लेटर में फिर देखो next symbol do not take plural form एक singular form में आप explain newtons ऐसे नहीं लिख सकते आप ऐसा आप नहीं लगा सकते ठीक है joules ऐसे ऐस नहीं लगा सकते ठीक है आप meters ऐसे नहीं लगा सकते clear singular form में होगा plural form कभी possible नहीं है unit का ठीक है कितनी भी बड़ी आपको value मिले ठीक है 100 kg ही लिखते हो ना आप और 1 kg लिखते हो देखो यहाँ पैसे ऐस नहीं लगा सकते आप clear तो आपको समझ में आना चाहिए कि आपका plural form यहाँ पे होगा नई unit के अंदर clear यह ऐस आपकी नहीं लगेगी जनरल लगती है ना जो plural form के लिए वो यहाँ पे नहीं लगेगी clear चलो फिर next देखो कि physics के अंदर जो quantity होगी वो small भी होगी और large भी होगी कोई भी quantity आप मेजर करोगे ठीक है तो उनको हमें denote करना है तो उनके लिए multiple and sub-multiple form लेके आते है 10 to the power में ठीक है तो यहाँ पे देखो तो यहाँ पे multiple है और यहाँ पे सब multiple है और इनको मैं explain करता हूँ ठीक है देखो आपके लिए अगर मैं बोलू कि 1000 meter है ठीक है clear तो इनको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ ना 10 to the power of 3 meter clear और यह 10 to the power of 3 का मतलब होगा kilo ठीक है तो यह क्या बनेगा आपका kilometer समझ मैं आखी नहीं आपको clear तो यहाँ पे देखो 10 to the power of 1 मतलब deka और इनका संबल है 10 to the power of 2 मतलब hecto 10 to the power of 3 मतलब kilo देखो यहाँ पे लिखा की नहीं आपने 10 to the power of 3 का मतलब क्या लिखा आपने kilo clear 10 to the power of 6 मतलब mega 10 to the power of 9 मतलब giga 10 to the power of 12 मतलब tera 10 to the power of 15 मतलब peta 10 to the power of 18 मतलब hexa है की नहीं clear समझ मैं आ की नहीं चलो तो यहाँ पे देखो अगर कोई बोले की 1,2,3,4 तो यही क्या बनेगा 10 to the power of 4 मीटर अब देखो यहाँ पे 4 नहीं है ना लेकिन मैं ऐसे लिख सकता हूँ 10 into 10 to the power of 3 ठीके तो यह क्या बनेगा 10 to the power of 3 किलो मीटर होगा की नहीं ऐसे कनवर्जन होगा तो वह आपको याद रखना है फिर सब मल्टिपल फोर्म के लिए देखो माइनस में ठीके प्लस 1, माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3 वैसे ही है लेकिन अलग अलग है डेसी, सेंटी, मीली, माइक्रो, नेनो, पीको, फैम्टो, एटो है की नहीं ठीके और इनके संबल्स है चलो तो यहाँ पे देखो थोड़े कनवर्जन में न करके दिखा है तो यहाँ पे देखो, अगर कोई बोले कि मेगा आम अब देखो, याद रखो जब भी आप नुमरिकल करोगे तो आपकी जो यूनिट होगी SI सिस्टम में होगी और SI सिस्टम में मेगा कभी नहीं लगेगा वाँ पे, ठीके, लेंद होगी तो लेंद क्या होगी, मेटर के अंदर होगी अगर आपका रेजिस्टेंस होगा तो वो ओम के अंदर होगा किलो ओम के अंदर नहीं होगा ठीके, कोई भी क्वांटिटी होगी तो मेटर में होगी SI सिस्टम के फॉर्म में रहेगी तो वह आम में लेते, किलो आम में नहीं लोगे आप, ठीके मास होगा, तो मास आपकी जो होगी, वो केजी के अंदर आप वहाँ पे रखोगे, ठीके, clear, तो यहाँ पर दिखो, वन मेगा ओम, ठीके, तो मेगा ओम, टुखाली ओम जाने, तो मेगा का मतलब क्या होता है, तो मे मेगा की जगा पे आप क्या लिख सकते हो, यह इनका सिंबल फॉर्म में लिखा है, वन मेगा हो, तो मेगा मतलब 10 to the power of 6 हो, clear, समझ में आ, और आप बुल्टा भी बोल सकते हो, ना, कि 10 to the power of 6 हो, मतलब कितना, वन मेगा हो, देखो, वैसे ही 1 किलो मिटर है, 1 किलो मिटर, तो इनका सिंबल है, तो किलो की जगा पे क्या लिख सकते हो, 10 to the power of 3, तो 10 to the power of 3 मीटर, clear हो, हुआ की नहीं आपको, फिर देखो, यहाँ पे 1 डेका ग्राम है, ठीके, तो डेका मतलब कितना, 10 to the power of 1, तो देखो, 10 ग्राम, तो 10 ग्राम is equal to 1 डेका ग्राम, बोल सकते हो की नहीं, फिर देखो, वैसे ही संटीमीटर है, 1 संटीमीटर, तो यहाँ पे देखो, संटीमीटर है, ठीके, तो स्मॉल यूनिट है, clear, तो यहाँ पे देखो, संटी मतलब कितना होगा, 10 to the power of minus 2, ठीके, clear, तो संटी, 10 to the power of minus 2, फिर देखो, और भी दिया आपको, मिली, तो मिली यहा पे है कि नहीं, 1 मिली मतलब, 10 to the power of minus 3, तो 10 to the power of minus 3, micro, तो देखो, कहां गया, micro era, तो 10 to the power of minus 6, micro, micro की जगब पे, clear, नेनो, ठीके, एन 4, नेनो, 10 to the power of minus 9, है कि नहीं, है कि नहीं, है कि नहीं, convergence हा रहे, ठीके, और यह याद रखोगे, क्योंकि, class 12 में जाओगे न, तो resistance महाँ पे बुलेंगे, बेस्ट में, example दू, capacitance का, तो महाँ पे बुलेंगे, 5 micro faraday capacitance, capacitance कितना बुला आपको, 5 micro faraday, तो उनको आप faraday में convert करोगे, तो 5 micro मतलब कितना होगा, 10 to the power of minus 6 faraday, यह हुआ कि नहीं, convergence है आपका, आपको बुले कि, charge होगा, आपका 5 micro कुलम, तो चार 10 to the power of minus 6 कुलम, आपको बुले, charge मानो कि 5 nano कुलम, तो nano मतलब क्या, तो nano मतलब 10 to the power of minus 9, 5 into 10 to the power of minus 9 कुलम, तो यह दिखो, कि आपकी micrometer भी हो सकती ना, ऐसे, तो 10 to the power of minus 6 meter, आपकी length होगी मानो कि 1 micrometer बूले, तो मतलब, meter में convert करोगे कि नहीं, आप, ठीके, तो यह conversion होगी कि यह आपकी जो है ना, symbol, वो आप याद रखोगे, ठीके, mostly यहाँ पे conversion होगा आपका, और यहाँ पे mega, kilo, बस, यहाँ पे दो याद रखनी आपको, kilo, mega, और maybe giga कभी use करोगे, और यहाँ पे देखो, micro याद रखना है, nano याद रखना है, piker रखना है, milli, cent याद रखना है, ठीके, fem2 जाके, last में आएगा, 10 to the power of fermi में आएगा, ठीके, तो यह याद रखोगे, clear, अगर आपको बोले, कि मानो की, one millimeter length है, किसी की, ठीके, length है, one millimeter, तो यह meter में कितनी होगी, milli मतलब कितना देखो तो, 10 to the power of minus 3 meter, होगा की नहीं, clear, और वैसे भी आपको relation है, याद, one thousand mm is equal to one meter, clear, यह relation भी आपको याद रखना है, okay, समझ में आ कि नहीं सबको यह, clear, तो आप सबको यहाँ पे देखो, अलग-अलग example दिये, like one pico farad, पाई का मतलब कितना होगा, 10 to the power of minus 12 farad, है कि नहीं, चलो, तो आप सबको समझ में आ कि नहीं, और इनको अच्छे से आप याद रखोगे, क्योंकि यह सब आपका class 12th के अंदर तो conversion होगा, वहाँ पे numerical में, और class 11th के अंदर भी है, कि यहाँ पे भी आपको क्या करना पड़ेगा, unit conversion करोगे आप, ठीक है, तो इनको अच्छे से याद करो, और यहाँ पे कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, अगर यहाँ पे आप छ चैनल को भी सब्सक्राइब करो, और आपके friend circle के साथ share कर दो, है न, online देखने के कोई पैसे नहीं होते, और online में याद रखो, कि मैं यहाँ पे वीडियो छोटी क्यों बना रहा हो, तो simple, कि एक साथ बनाएंगे न, तो मेरे पास उतना time भी नहीं है, और दूसरी बात, आप आपको भी न, थोड़ा gap मल जाएगा, कि सर आज इतना learn किया, कल उतना करते है, ठीक है, लैक जैसे आप regular classes पे जाते हो, और lecture होती है, वैसे ही आपका schedule बन जाएगा, ठीक है, तो thank you, and सब वीडियो को like and share जरूर करे, thank you, bye, have a good day.